अश्का दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Facebook का अकाउंट हम permanently कैसे डिलीट कर सकते हैं और क्या procedure है तो आए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं Facebook के अकाउंट को हम permanently कैसे डिलीट करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर आपको Facebook लॉग इन कर लेना है और Facebook को लॉग इन करने के लिए आप एप भी यूज कर सकते हैं या किसी वेब ब्राउजर से भी उसको open कर सकते हैं यहाँ पर मैंने Facebook अकाउंट open कर लिया है उपर आप देखेंगे आइकन पर एक profile पर कारी होगी वहाँ पर 3 lines बनी हुई हैं उसके उपर आपको click कर देना है और जैसी आप यहाँ पर click करते हैं नीचे की तरप आपको drop down करना है और यहाँ पर आपको option मिलेगा setting and privacy तो setting and privacy पर आपको आ जाना है और यहाँ पर आपको option मिलेगा setting का तो setting के उपर आप जैसी click करेंगे यहाँ पर यह setting option खुल जाएगा और सबसे पहला उपर option है account center तो account center के अंदर आपको आना है और जैसी आप account center के अंदर आते हैं, यहाँ पर आपकी जो profile है, इसकी पूरी information आजाएगी, और यहाँ पर कौन सा option आपको use करना है, यहाँ पर है personal detail, तो यहाँ पर एक और option आएगा personal detail, तो यहाँ पर personal detail पर आपको click कर देना है, और जैसी आप यहाँ पर click करते हैं, यहाँ पर आपको Gmail ID, प्लस आपकी DOB और जो basic detail है आपकी personal वो यहाँ पर show होगी और इसके नीचे एक option आएगा account, ownership and control इस option के उपर आपको click करना है, तो यहाँ पर हम इसके उपर click कर देते हैं जैसी आप इसके उपर click करेंगे यहाँ पर आपको दो option show करेगा, जिसमें से आपको सबसे नीचे वाला option जो है delete करने के लिए account को permanently नीचे लिखा भी है, temporary, deactive और permanently delete your account तो दोनों option, हमें नीचे वाले options से मिलेंगे, इसके उपर आपको click करना है, जैसी आप इस पर click करेंगे, आपकी जो profile है वो यहाँ पर show होगी आपको इस profile पिक के उपर यहाँ पर click कर देना है, जैसी आप click करेंगे, यहाँ पर आपको दो options आएंगे, इन दोनों options का मैं अंतर आपको बता देता हूँ पहला option है, जो आपको deactive करेगा account को temporary दोर पर, जहाँ पर आपको दिखा हुआ है, your account and main profile will be deactivated and your name and photos will be removed आपके photo जो है, और आपका नाम जो है, वो removed हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर आप share कर पाएंगे कुछ चीज़ें, जहाँ पर continue कर पाएंगे, जो messaging है आपकी chats है, वो सब आप यहाँ पर continue कर पाएंगे बाकी आपकी जो profile होगी, वो directive mode पर चली जाएगी और इसको वापस लाने के लिए आप जैसी login करेंगे, तो यह जो directive mode है, वो हड़ जाएगा इसके लावा नीचे जो option है permanently delete का, यहाँ पर आप अगर click करते हैं, और continue करते हैं, तो यहाँ पर आपका जो password है, देने के बाद आपका account permanently delete हो जाएगा, और इसको आप वापस ला सकते हैं, 14 दिन के अंदर अगर आप login करते हैं, तो यह permanently delete आपने किया है, यह option cancel हो जाएगा तो यहाँ पर हमें permanently delete करना है तो continue पर click कर देंगे और continue पर click करने के बाद यह show करेगा, य這麼 आपके account के साथ कोई Facebook page जुड़ा हुआ है तो आप यहाँ से उसको show कर सकते हैं और वो आपको show करेगा और यह भी यहाँ से आपको continue पर click करना है और जैसे आप continue पर click करते हैं यहाँ पर वो reason पूछेगा कि आपको आप किस reason से अपने account को delete करना चाते हैं तो यहाँ पर आप कोई भी reason select कर सकते हैं और यहाँ पर मैंने first वाला reason I spent too much time on Facebook यह reason चुनके continue किया और जैसे आप continue करेंगे इसके बाद एक बार और manage your notification continue और यहाँ पर finally आप से पूछेगा delete your account to you message directive तो आप लिख देंगे यहाँ पर directive account continue और continue करने के बाद यहाँ पर आपको finally अपना password फिल कर देना है और जैसी आप यहाँ पर अपना password फिल करते हैं और continue पर क्लिक करते हैं आपका जो account होगा facebook का वो डिएक्टिव वोट हो जाएगा यहाँ पर continue में कर देता हूं जैसी मैं continue करता हूं यहाँ पर password आपको देना है तो मैं यहाँ पर password देता हूं और इसको continue करेंगे और जैसी continue करेंगे देख लीजे मेरा जो अकाउंट है और यहाँ पर है प्रेंपरेरी यह पूछ रहा है कि आप आपस आना चाहते हैं और या नहीं या पर्मेनेंटली आप इसको delete करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको रीजन बता सकते हैं कि किस रीजन से जो आपका अकाउंट है आप delete कर रहे हैं तो यह आपको यहाँ से कोई भी एक option चुनके continue कर देना है जैसी आप continue करते हैं आपका Facebook अकाउंट यहाँ पर्मेनेंटली delete हो जाता है इस तरीके से आप अपने अकाउंट को delete कर सकते हैं और य